हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के इस चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पे आज हम सीखने वाले हैं table of content. दोस्तों सबसे पहला सवाल कि कंटेंट क्या होता है। दोस्तों आपने अपने बुक के पहले या दूसरे पेज पे ये चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी और ये सभी बुक्स में अवेलेबल होता है, जो होता है कंटेंट। कंटेंट क्या होता है, ये चीज़ होता है कि आप इस बुक में क्या क्या चीज़ें पढ़ने वाले हो और दूसरा कि वो जो चैप्टर है वो कौन से पेज नंबर पे है। तो यही चीज़ अगर आप MS word पे बनाना चाहते हो तो उस चीज़ के लिए हम table of content का यूज़ करते हैं। सपोज आप कोई नोट्स प्रिपेयर कर रहे हो या फिर कोई आप चैप्टर वाइज कोई भी डेटा यहाँ पे क्या कर रहे हो, नोट कर रहे हो, और आप चाह रहे हो इसी तरीके से कंटेंट तैयार करना कि ये वाला जो चैप्टर है वो इस पेज नंबर पे है, ये वाला चैप्टर इस पेज नंबर पे है, ये वाला चैप्टर इस पेज नंबर पे, ऑटोमेटिकली वो यहाँ पे आ जाए। उसके लिए हम table of content ऑप्शन का यूज़ करते हैं। तो सीधा आते हैं यहाँ पे दूसरे पेज पे और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक डेमो तैयार किया हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो यहाँ पे काफ़ी लंबा चौड़ा डेटा है हमारे पास। जैसे यहाँ देखते हैं, सबसे पहले चैप्टर 1 है, फिर यहाँ पे मैंने दिया है चैप्टर 2, ठीक है, फिर मैंने चैप्टर 3 दिया है, थोड़ा और नीचे आते हैं चैप्टर 3, और इसी तरीके से मैंने और चैप्टर भी दिए हैं। अब table of content अप्लाई करने से पहले आपको एक चीज़ इस पर पहले अप्लाई करनी है। वो चीज़ क्या है कि जितने भी आपके चैप्टर हैं, यानी कि जो आपकी हेडलाइन है, जो टाइटल है, वहाँ पे आपको जो इसका स्टाइल है, आप होम में जाते हो तो यहाँ पे आपको स्टाइल का ऑप्शन मिलता है। वो जो स्टाइल है वो नॉर्मल ना हो के यहाँ पे होनी चाहिए हेडिंग। तो यहाँ पे चैप्टर 1 पे कर्सर आप रखो और यहाँ हेडिंग पे क्लिक करो। हमने यहाँ पे चैप्टर 1 पे हेडिंग अप्लाई कर दी। इसी तरीके से बाकी के भी जो चैप्टर हैं, जैसे कि यहाँ है चैप्टर 2 पे हमने कर्सर रखा और यहाँ पे हेडिंग वाला स्टाइल सेलेक्ट कर लिया। इसी तरीके से आप चैप्टर 3 पे करोगे। हम थोड़ा और नीचे आते हैं, यहाँ सेलेक्ट किया हमने और चैप्टर 3 पे फिर वही किया, हेडिंग अप्लाई कर दी। सेम लाइक और भी जो चैप्टर हैं आपके उस पर आप हेडिंग अप्लाई कर दो। तो अब यहाँ पे जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं उन सब पे मैंने हेडिंग अप्लाई कर दी है। सीधा आ जाएंगे हम पेज के सबसे ऊपर वाले हिस्से पे और यहाँ पे एंटर प्रेस करके इसे ले आते हैं थोड़ा सा नीचे। अब यहाँ नीचे आने के बाद ऊपर में आपको एक खाली जगह मिल गई है जहाँ पे हम अपना table of content प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे स्टाइल जो है आपका वो आप नॉर्मल कर दो। नॉर्मल करने के बाद आपको सिंपल क्या करना है, आपको reference tab में जाना है और table of content पे एक सिंगल क्लिक करना है और ये आपसे पूछेगा कि किस फॉर्म में आपको चाहिए। तो हम सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है उसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि जो आपका चैप्टर 1 है वो आ रहा है पेज नंबर 1 पे, चैप्टर 2 आ रहा है पेज नंबर 3 पे, chapter 3 page number 5, chapter 4 page number 8, chapter 5 page number 9 और चैप्टर 6 पेज नंबर 11। अब सपोज आप इसमें कुछ भी चेंजेस करते हो इन फ्यूचर, अभी हमने सिर्फ चैप्टर 6 तक का डेटा प्रिपेयर किया हुआ है, लेकिन इन फ्यूचर हम कुछ भी इसमें चेंजेस अप्लाई करते हैं तो सबसे नीचे ही चलते हैं हम यहाँ पे अब सपोज यहाँ पे हम कुछ आगे चेंजेस कर देते हैं, सेम लाइक मैं यहाँ पे एक और चैप्टर इंसर्ट कर देता हूँ। तो हमने इक्वल किया RAND bracket शुरू ब्रैकेट बंद, इससे हमारा एक पैराग्राफ आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ चैप्टर का नाम, हम ऊपर आए, मैंने यहाँ पे लिख दिया चैप्टर 7, हमने यहाँ पे लिख दिया चैप्टर 7 the foundation. Okay, जो भी नाम हम देना चाहते हैं दे दीजिए, क्योंकि ये भी हम सब लर्न कर रहे हैं। तो ये हमने लिखा और मैंने आपको बताया था होम में जाके हमें क्या करना है, स्टाइल में हेडिंग अप्लाई करनी है। अब ऊपर में जो हमने ये टेबल लिया हुआ है, यहाँ पे जो हमने चेंज किया है इसके लिए हम यूज़ करेंगे update table, और यहाँ पे अपडेट एंटायर टेबल पे क्लिक करके ओके करोगे, आप देखोगे चैप्टर 7 आपका यहाँ पे आ गया। तो ये था दोस्तों table of content. I hope कि जो ये टूल बार है वो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आया हो। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, कॉन्सेप्ट समझ में आया है, तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही कमेंट करके बताएं कि ये जो टॉपिक है वो आपको समझ में आया या नहीं आया। Thank you.